इंटरनेशनल टूर वो भी सस्ते में क्या ऐसा सच में हो सकता है? अगर यह सवाल आपके मन में भी है तो हमारा जवाब होगा जी हाँ सस्ते में इंटरनेशनल टूर हो सकता है बजट में एक इंटरनेशनल टूर करना किसी खुशखवरी से कम नहीं होता कम बजट में आप इंडोनेशिया का टूर प्लान कर सकते हैं और बाली जैसे फेमस आइलेंड पर छुटिया मना सकते हैं इस टूर की सबसे खास बात तो ये है कि समुद्र तट के किनारे पर बसे हुए बाली में कई एतिहासिक मंदिर परमपरागत संगीत के साथ डान्स दुनिया भर के लोगों को आकर्शित करने की बहुत शमता है बाली में हर साल बड़ी संख्या में दुनिया भर के परिटक पहुसते हैं नमस्कार दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूटूब चानल लेक्स एक्स्प्लोर टीवी पर दोस्तों इंडोनेशिया पर हमने पहले ही वीडियो बनाया है जिसका लिंक हम शेयर कर रहे हैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दोस्तों बाली अपनी प्राक्ति खुपसूरती के लिए दुनिया भर में मशूर है इसकी खुपसूरती देखकर टूरिस्ट यहां खिजे चले आते हैं यहां साल भर टूरिस्ट का जमावडा लगा रहता है बाली की कुछ अनोखी बाते भी हैं जो इसे और भी जादा खास बना देती हैं यहां जाकर आपको अलग नियम और रीती रिवास देखने को मिल जाएंगे जिनें जानकर आप हैरान हो जाएंगे आए जानते हैं बाली के बारे में कुछ खास बाते दोस्तों बाली के आसपास कई सारे जुआला मुखी हैं जिसकी वजह से यहां कई जगहों की रेत भी काली हो जाती है बाली में काली रेत के बीचिस होते हैं जो दूसरे बीचिस से बिलकुल अलग हैं बाली के काले बीचिस टुरिस्ट को बहुत लुभाते हैं और हाँ दोस्तो जहाँ पूरी दुनिया में नए साल का स्वागल जोर शोर से किया जाता है तो वहीं बाली में निव यर को बिलकुल उल्टे दरीके से मनाये जाता है बाली में नए साल को नैपी डे कहा जाता है इस दिन यहाँ मेडिटेशन किया जाता है नए साल पर पूरी दुनिया में जहां नाच, गाने, मस्ती, मौच और खुब पार्टीज होती हैं, तो वहीं दुकानों, बाजारों में रौनक होती हैं, तो वहीं बाली में इस दिन दुकाने बंद होती हैं, इस दिन यहां काम काच करने पर पाबंदी होती हैं, और नए साल किया जाता है यह यहां का पारंपरिक म्रत्य है आप जब भी यहां आए तो इस ट्रेडिशनल डांस को जरूर देखेगा दोस्तों बाली में अच्छा टाइम स्पेंड करने के लिए कम से कम एक हफ्ते का तो प्लान करना ही चाहिए अगर बजट अच्छा है और गूमने के लि आप बिल्कुल भी मत पढ़िएगा बाली में आदे से जादा समय गूमने में बीच जाता है तो ऐसे में जादा लक्जीरियस होटल लेने का क्या ही फायदा थोस्तों बाली में कई आकरशित और गूमने वाली जगह है जो काफी बहतरीन है बाली में जब भी विकेशन का प उबूत को द्वीब की सांस्कृतिक राजधानी माना जाता है ये द्वीब पर सबसे महत्वपून संग्रहालें का घर भी है इसमें उबूत के नेका कला संग्रहाले और इसके व्यापक संग्रहे शामिल है जिसमें बाली पेंटिंग भी है उबूत में हर दिन संगीत और न बिन्य अंग रहा है। यह साथ समुद्री मंद्रों में से एक है दोस्तों। सभी एक दूसरे की दृष्टी में बहुत ही जरूरी है। दोस्तों यह है उलुवातु हंदे। बाली में यहां जरूर जाना चाहिए। यह हिंद महासागर की शांदार द्रशी के साथ एक चटान पर है। कल्पना कीजे यहां सूर्यास्त कैसा होगा। और इसके अतरिक्त बाली में शीश इस्थानों के बीच एक प्रमानित केकस नत् जो की विश्फप्रसिद है। यह बहुत ही खास है और यहां की लोगों के द्वारा किया जाता है। दोस्तों इसी के साथ सैमनियांग। एक छोटा सा शहर है जो कूटा से घिरा हुआ है। कूटा से इसकी निकटता के बाम जूद सेमनियांग, सबसे शानधार परिटन इस प्राइक्टिव सेंटर है दोस्तो बाली परिटक के स्वादिष्ट भोजन चकने के लिए आप सनूर में बैलिनी फूट का आनंद ले सकते हैं बाली आने वालों का स्वागत बहुत सारे स्वादिष्ट भोजन से ये लोग करते हैं यहां के कुछ प्रमुक्र डिशिस की बात की जाए तो सी बटूट, चिकन, लिमिन ग्रास सॉस, केले में लपेट कर बनाई गई फिश डिश और सांडविच, बर्गर्स ये बहुत ही खास होते हैं दोस्तो बाली परिटन इस तो लोग की खासा पसंद रहा है यहां आने का सबसे अच्छा समय अप्रेल से अक्टूब कराएं और बजट को थोड़ा सा बढ़ा कराएं आप देखेगा बाली की ट्रिप इतनी खास होने वाली है दोस्तो मोस्ती लोग बाली को हनीमून के लिए प्लान करते हैं लेकिन आप यहां अपने दोस्तों के साथ अपनी फामली के साथ चिल कर सकते हैं फुल एंजोई कर स और हां दोस्तों आप बाली कब जा रहे हैं ये भी हमें कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा हमें इंतिजार होगा मिलते हैं आप से किसी नई डेस्टिनेशन पर तब तक के लिए बाब बाई एंड टेक केर